काफ़ी दोस्त सवाल पूछते हैं कि China कब International Students को वापसी बुला रहा है और हम लोग कब वापसी China आएंगे अपनी स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए। आया जिन लोगों की 2021 में एडमिशन हुई है वो लोग China आएंगे कि नहीं आएंगे, हमारे बैंक अकाउंट्स जो है वो ब्लॉक हो गए हैं, हम किस तरह उसको जो है वापस ओपन कर सकते हैं, या आपके भी कुछ इस तरह के सवालात हैं तो आज की वीडियो में मैं इस सवालात को कवर करने जा रहा हूँ। तो मैं हूं Ashfaque Khowaja और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो जिन्होंने अभी तक मेरा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं फ्यूचर में जो भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता हूं उनके नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया हुआ है कि China की एक पॉलिसी है कि 80 फ़ीसद लोगों को, 80 परसेंट लोगों को जो है वो वैक्सीनेट करना है। तो उसके उससे पहले China जो है वो कभी भी कोई एक्शन नहीं उठा सकता। अभी आजकल की जो सूरत हाल है वो ये है कि जो भी बंदे बाहर से आते हैं, मतलब ट्रेवल करके जो दूसरे ममालिक से आते हैं China, उनमें चाइनीज़ हो सकते हैं, चाइनीज़ भी हैं और फॉरनर्स भी हैं। तो जो भी लोग आ रहे हैं उनको तीन हफ्ते के लिए यहाँ पे क्वारंटीन किया जा रहा है। दो हफ्ते जो है वो उनको, उन पे लाजमी है कि वो गवर्नमेंट की मंजूर शुदा जो क्वारंटीन सेंटर्स हैं उनमें वो क्वारंटीन में रहें और एक हफ़्ता वो अपने घर में रह सकते हैं। तो घर में जो रहना है उसमें भी उनकी बड़ी मतलब एक सख्ती होती है। वो भी पड़ोसियों को उन्होंने कहा हुआ है कि आप लोग इन बंदों पे नज़र रखें ताकि ये लोग बाहर न जाएं। अगर ये लोग बाहर जाते हैं तो फिर वायरस फैलने का खदशा हो सकता है। तो तीन हफ्ते का जो है वो सख्त क्वारंटीन है यहाँ पे, आया वो चाइनीज़ हो या फॉरनर्स हो। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अभी भी ये सूरत हाल China में है तो China किस तरह फॉरनर्स स्टूडेंट्स को वापसी बुला सकता है। इसके अलावा यहाँ पे vaccination का काम बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से चल रहा है। शंघाई, बीजिंग और बड़े बड़े सिटीज़ में तकरीबन 80 परसेंट लोगों को वैक्सीन लग गई है। एटलीस्ट जो है वो फर्स्ट डोज तो लग गया है और बाकी सिटीज़ में भी जो है वो काम बड़ी तेज़ी से हो रहा है और अंदाज़े के मुताबिक 40 परसेंट जो है वो लोगों को vaccination लग गई है। दूसरे सिटीज़ की जो एवरेज निकाल के हम देखें तो 40 से 50 परसेंट लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। और अभी China जो है वो तीन साल से जो है वो ऊपर के बच्चों के लिए भी vaccination स्टार्ट कर रहा है। वो मुख्तलिफ मरहलों में होगी। अभी जो उन्होंने स्टार्ट की है वो नेक्स्ट मंथ से 12 से 17 साल उम्र के जो बच्चे हैं उनको वैक्सीन लगेगी और उससे उसके बाद जो है फिर 9 से 12 साल, फिर 6 से 9 साल, इस तरह की जो है वो उन्होंने मुख्तलिफ शिफ्ट्स बनाई हुई हैं। तो वो China का ये नज़रिया है कि वो इस साल के इख्तिताम पे एटी परसेंट लोगों को जो है वो वैक्सीनेट कर दे, क्योंकि 2022 में ओलंपिक्स भी है तो उस वजह से China को जो है वो ओलंपिक्स ओलंपिक्स के लिए भी जो है वो अच्छी खासी तैयारी करनी है। तो अब सवाल ये आता है कि क्या China जो है वो 80 परसेंट पॉपुलेशन को वैक्सीनेट करके उसके बाद बॉर्डर्स ओपन कर सकता है? तो दोस्तों ये एक इंतहाई अहम सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। इसके सवाल के जवाब में काफ़ी हुकूमत के नुमाइंदों ने, काफ़ी साइंटिस्ट जो अभी इस vaccination के जो है अमले को अमल को देख रहे हैं और उसके अलावा काफ़ी कंपनीज जो वैक्सीन को बना रही हैं, तो उन्होंने जवाब में ये कहा है कि एक साइंटिस्ट है चांग वन होंग, उसने अपने बयान में ये कहा है कि China अगर 80 परसेंट पॉपुलेशन को वैक्सीन कर भी देता है तो उसका ये मतलब नहीं है कि China जो है वो फॉरनर्स को वापस बुला लेगा।
जब तक चाइना के नज़र में ज़ीरो परसेंट मतलब कि नहीं होता, ज़ीरो केसेस नहीं होते, तब तक चाइना जो है वो फॉरनर्स को नहीं बुला सकती। अब उसने मिसाल ये दी हुई है कि डेल्टा वेरिएंट जो नया एक वायरस आया हुआ है, जो नई किस्म आई हुई है वायरस की, तो वो जो है वो ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। अभी आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान में और दीगर दीगर ममालिक में भी जो है वो बड़ी तेज़ी से फैल रहा है। तो चाइना में भी उसके काफ़ी केसेस आए हुए हैं। आजकल नंजिंग सिटी है जो आ, उसमें बहुत ज़्यादा केसेस हैं, तो उसको भी जो है वो वापस लॉकडाउन कर दिया है वहाँ पे नंजिंग सिटी में, और लोगों को जो है वो अपने घरों तक महदूद कर दिया है। तो यहाँ पे बड़ी सख्ती हो गई है काफ़ी सिटीज़ में। तो ये सीन है। तो अभी भी जो है वो वायरस आ रहा है, तो चाइना किस तरह जो है फॉरनर्स को वापसी बुला सकता है? ये कहना है चान वन होंग का कि चाइना जो है वो तब तक फॉरनर्स को नहीं बुला सकता जब तक ज़ीरो केसेस नहीं होते। एक दूसरे साइंटिस्ट ने इस सवाल के जवाब में ये कहा कि अभी तक कोई भी कंट्री सेफ नहीं है, जब तक दुनिया के दूसरे ममालिक 70 से 80 परसेंट वैक्सीनेट नहीं कर लेते तब तक चाइना जो है वो फॉरनर्स स्टूडेंट को या फॉरनर्स जो है बाकी उनको नहीं बुला सकता। तो उसने ये भी कहा कि चाइना की पॉलिसी यूएस या दूसरे वेस्टर्न कंट्रीज़ की तरह नहीं है कि बस केसेस भी आ रहे हैं और उन्होंने लोगों को भी अलाउ कर दिया है। चाइना की पॉलिसी जो है इस मामले में बड़ी सख्त है, बड़ी स्ट्रिक्ट है, तो ऐसे वो जो है वो हम अलाउ नहीं कर सकते लोगों को वापसी आना। डब्ल्यू एच ओ की तरफ से भी जो है वो काफ़ी ममालिक को ये नोटिस दिया गया है कि आप लोग जो है वो नेक्स्ट ईयर जुलाई तक अपनी पॉपुलेशन मतलब 70 से 80 परसेंट पॉपुलेशन को जो है वो वैक्सीनेट कर दें। तो उम्मीद है कि अगले साल के एंड तक मतलब 2022 के एंड तक जो है वो ये मामला नॉर्मल हो जाए। तो अभी बात करते हैं यहाँ पे आजकल सूरत हाल क्या है। सूरत हाल ये है कि हमारी यूनिवर्सिटी के मतलब कि आप समझ सकते हैं कि तीन गेट हैं, मतलब एक मेन गेट होता है और दो दूसरे गेट होते हैं। तो अभी ये सूरत हाल है कि एक गेट उन्होंने खोला हुआ है और दो गेट उन्होंने बंद किए हुए हैं। तो अभी आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर भी जो है वो कितनी सख्ती है, मतलब कि बाकियों बाकी गेट से जो है वो लोग इंटर नहीं हो सकते किसी इदारे में, खाली यूनिवर्सिटी नहीं, स्कूल्स काफ़ी जगहों पे ऐसा सिस्टम है। तो एक ही गेट उन्होंने खोला हुआ है। तो अभी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दो गेट से जो है वो अंदर जाना नहीं अलाउ लोगों को, तो आप लोगों को चाइना किस तरह वापसी बुला सकता है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स की जो इस साल एडमिशन हुई है 2021 में, उनको यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट की तरफ से ये बताया गया है कि आपका ये सेमेस्टर जो है वो ऑनलाइन होगा, हो सकता है अगला सेमेस्टर भी ऑनलाइन हो। तो मतलब कि 2022 के सितंबर तक हम एटलीस्ट बोल सकते हैं कि चाइना अलाउ नहीं करेगा, क्योंकि अगर चाइना को अलाउ करना होता तो कम से कम ये तीन महीने पहले या ढाई महीने पहले ये ऐलान करते कि भाई आप लोग जो है वो रेडी हो जाएं और यहाँ से मैनेजमेंट की तरफ से भी आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस मिलती और यहाँ पे जो है वो जे डब्ल्यू बनवाने का काम ये वो सारा कुछ हो चलना शुरू हो जाता। लेकिन अभी तक कोई भी ऐसी बात नहीं है, क्योंकि अभी जिनकी एडमिशन हुई है उनको ईमेल के ज़रिए जो है वो सॉफ्ट कॉपी एडमिशन नोटिस की भेजी है और जे डब्ल्यू वगैरह का तो अभी नाम ही नहीं है। तो मुझे लगता है कि एक साल तक जो है आप लोगों को मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा और 2022 के सितंबर तक जो है वो काफ़ी चांसेस हैं कि आप लोग वापसी आ सकते हो।
तो बाकी रही बात बैंक अकाउंट्स की और दूसरे मसाइल की, जो आपके मसाइल हैं, मतलब कि बैंक अकाउंट बंद हो गया है या ये वो, तो उसकी जो है वो ये है कि आप ऑनलाइन वेबसाइट पे जाएं, उनकी वहाँ पे ईमेल्स और फ़ोन नंबर दिए होते हैं बैंक्स के, तो उनसे आप कांटेक्ट करें, वो आपका मसला हल मसला हल कर सकते हैं। और उसके अलावा जो है वो बैंक्स की कुछ ऐप्स भी हैं, आप ऐप्स डाउनलोड करके वहाँ से भी जो है वो उनको वीचैट से भी लॉगिन होता है, या अपने मोबाइल नंबर से, खैर मोबाइल नंबर से तो आप लॉगिन नहीं हो सकते, लेकिन वीचैट से काफ़ी जो है वो ऐप्स, काफ़ी बैंकों की ऐप्स जो हैं वो लॉगिन आप कर सकते हैं। तो उसके ज़रिए आप जो है वो उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं कि भाई जो है हमारा ये मसला है ये, तो आप उसके ज़रिए मसला हल करवा सकते हैं। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तो जिन्होंने अभी तक मेरा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियोस बनाता हूँ उनके नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। अल्लाह हाफ़िज़।